दोस्तों अभी सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और दबाएं इस खंटी को पाकि आप लेख सके हमारी वीडियो सबसे पहले देने वाले हैं तो इस वीडियो को आप अभी लाइक जरूर करें और दोस्तों अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और साथ ही घंटी के बटन को दबाना बिल्कुल ना भूले तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों दो रुपे के राष्ट्रिय एकता वाले सिक्के हमारे देश में 1982 से चलना शुरूर गूए थे तब इन सिक्कों का डिजाइन गोल था पर बाद में 1992 में इन सिक्कों की डिजाइन में चेंज किया गया और ऐसे सिक्के 2004 तक चलते रहे और इन ही सिक्कों को यूट्यूब के कुछ वीडियोस में ऐसा बताया जा रहा है कि इन्हें आप 7-8 करोड में बेच सकते हैं दोस्तों कुछ समय पहले तक ऐसे दो रूपे के सिक्कों की बजार में भर मार्की तो ऐसे किसी भी दो रूपे के सिक्कों के कोई कलेक्टर आपको करोलों रूपे की उन देने लगा दोस्तों एक बात आप जान लीजिए कि यह सिक्के इतने रेयर नहीं है कि आपको करोडों रुपे दिला पाए ऐसे लोगों से आप साफधान रही जो आपको इन सिक्कों के करोडों रुपे में बिचवाने का दावा कर रही हैं क्योंकि उनका मकसद आपको सिर्फ बेवकूफ बनाना है पर दोस्तों आपको निराश होने की जरूरत नहीं है हम आपको कुछ सिक्के बताने वाले हैं जो कि आपको काफी अच्छी कीमत दिला सकते हैं ये सिक्के बहुत ही रेर सिक्के हैं और काफी मुश्किल से ही देखने को मिलते हैं। ऐसा ही एक सिक्का है 2004 में जारी हुआ सिक्का जो की कोलकाता मिंट में तयार किया गया था। 2004 में ऐसे सिख्के आखरी बार जारी हुए थे और कोलकाता मिंट में ऐसे बहुत ही कम सिख्के जारी किये गए थे इसी कारण उनकी कीमत ज्यादा है और ऐसे एक सिख्के की UNC कंडीशन में आपको 750 रुपे से 1000 रुपे के बीच मिल सकते हैं। इसके साथ ही आप 1982 और 1990 में जारी हुए सिख्कों को आप कलेक्ट करके रख सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें और साथ ही अपने दोस्तों के साथ WhatsApp और Facebook में शेयर भी जरूर करें। और इसके साथ ही दोस्तों अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही घंटी के बटन को दबाना बिल्कुल ना भूले तो वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।